This channel is for education purpose and we do not recommend you to buy or sell any stocks. Before investing in our predictions, please take advice from your financial advisor. We are not responsible for any of your profit and losses. So
Again welcome back to our channel Finvest. तो उम्मीद है आप सभी के ट्रेडिंग डेज अच्छे जा रहे होंगे। अगर नहीं जा रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको अपनी स्किल इंप्रूव करने में मदद मिलेगी और बिलीव मी इस वीडियो के एंड तक आपको शेयर्स पिकिंग का भी कुछ नॉलेज हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फोर्थ फेब 2021 की कॉल से। आज का जो हमारा स्टॉक का जो हमने यूट्यूब और Telegram channel पे दिए थे उनमें देखिए एक स्टॉक ने तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, पर दो तीन जो स्टॉक्स थे वो परफॉर्म नहीं कर पाए। जैसे कि हमारा एस जी एस में बाई साइड का तीनों टारगेट प्राइस अच्छे हो गए, प्लस आपको 40 टू 50 पॉइंट्स इसमें अप मिल गए थे बाई साइड के बाद। तो इसमें हमारा काफ़ी अच्छा रहा, अगर आपने इसमें ट्रेड लिया होगा तो आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। जुबिलेंट बी में हमारा जो था लाइफ इंश्योरेंस की बात कर रहा हूँ मैं, जुबिलेंट में हमारा ट्रेड नहीं हो पाई। क्यों नहीं हो पाई इसका रीज़न मैं आपको चार्ट पे दिखा दूंगा। बाकी
तो चलिए हम बात कर लेते हैं Telegram channel की। तो Telegram channel में हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा Telegram channel का। Telegram चैनल में मॉर्निंग में दो कॉल्स हम प्रोवाइड करते हैं, वैसे ही हमने आज भी प्रोवाइड की थी, बट हमारा जो था पीवीआर में हमारा शॉर्ट सेलिंग का पहले एसएल हिट हुआ, उसके बाद पहला ही टारगेट प्राइस अचीव हो पाया। ओवरऑल पीवीआर में हमें आज लॉस हुआ, बट टेक महिंद्रा में हमारा शॉर्ट सेलिंग साइड का एक टारगेट प्राइस अचीव हो गया था। बाकी बात करो जुबिलेंट में हमें जो हमने आपको प्रीवियसली बताया था जुबिलेंट, उसमें हमारा जो था ये लाइफ है, जुबिलेंट लाइफ की मैं बात कर रहा हूँ, ये जुबिलेंट फूड की नहीं बात कर रहा हूँ मैं। जुबिलेंट लाइफ में हमारा ट्रेड नहीं हो पाई क्योंकि स्टॉक जो था काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो चुका था। एस जी एस में हमारा जो है काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आपको देखने को मिला बाय, यानी कि आपका टारगेट अचीव होने के बाद भी आपको 50 टू 40 पॉइंट्स मिल गए थे। महिंद्रा की मैं बात करूं तो टेक महिंद्रा में देखिए पहले तो ये जो स्टॉक था ये डाउन आया, यहाँ पे हमारा जो था शॉर्ट सेलिंग का लेवल था लगभग लगभग इस लाइन पे, शॉर्ट सेलिंग का लेवल यहाँ पे था। शॉर्ट सेलिंग का लेवल एक्टिवेट होने के बाद ये देखिए ये खाली इसने इतना ही मूवमेंट दिखाया है। यहाँ पे एवरेज मूवमेंट आप देखेंगे तो इसका आज का जो रहा वो खाली ten, ten to twelve points के बीच में रहा, जिसमें इसने अप एंड डाउन भी किया है, खाली वन साइडेड मूवमेंट नहीं था। इसलिए हमारा जो था सेकंड टारगेट प्राइस हमारा जो था वो करीबन करीबन दो पॉइंट नीचे, जो, जो इसका लो था उसके दो पॉइंट नीचे था, वो ये अचीव नहीं कर पाया। इसलिए, अ, शॉर्ट सेलिंग साइड का एक ही टारगेट प्राइस इसमें अचीव हो पाया। बाकी बात कर लेते हैं पीवीआर की। तो कल आपने, आपको मैं एक चीज़ याद दिलाता हूँ, मैंने कहा था अगर गैप अप या फिर गैप डाउन स्ट्रेटजी और जो टारगेट मैंने रिलेशन इसमें बताया था आपको कि जो पहला टारगेट प्राइस है वो मैं स्मॉल इसलिए देता हूँ अगर स्टॉक गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन हो तो वो अपना गैप रिफिल करने के बाद भी अपना एक ना एक टारगेट प्राइस इजीली अचीव कर ले, जैसा कि आपको पीवीआर में आज देखने को मिला होगा कि ये जो स्टॉक था ये गैप अप ओपन हुआ था। गैप अप ओपन होने के बाद चले तो ये डाउन आया, डाउन होने के बाद इसने अपने बाई साइड की कोई भी, अ, लेवल, जो बाई साइड का हमारा लेवल था उसे ब्रेकआउट नहीं किया। बाई साइड का लेवल था हमारा इस लाइन पे फिफ्टीन फिफ्टीन का हमारा लेवल था और जो शॉर्ट सेलिंग का लेवल था वो हमारा था इस लाइन पे। इसने हमारा शॉर्ट सेलिंग का लेवल ब्रेकआउट करने के बाद जो है यहाँ जाके दोबारा से एसएल हिट हो गया था हमारा। एसएल हिट होने के बाद दोबारा से आपने यहाँ पे जो है ब्रेकडाउन मिला और यहाँ पे हमारे पहला टारगेट प्राइस इजीली अचीव हो गया था। तो पहले टारगेट प्राइस के भी दो तीन पॉइंट मिले, उसके बाद पहले टारगेट प्राइस के बाद आपको दो से तीन पॉइंट मिले, यानी कि सात आठ पॉइंट्स आपको इसमें मिले, but exact second target price हमारा अचीव नहीं हो पाया, इसलिए पीवीआर में हमारा ओवरऑल लॉस चला। बात करूं जुबिलेंट की, तो जुबिलेंट में हमारा हुआ यूं कि जो स्टॉक था ये तो गैप अप पूरा ही गैप डाउन ओपन हो गया था, काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो गया था, हमने छोड़ दिया था। बाकी एच जी एस का तो मैंने आपको बता ही दिया। आप चेक कर सकते हैं प्रीवियस वीडियो में जाके हमारा एच जी एस का जो लेवल था और मैच कर सकते हैं आज का उसका हाई। तो ये सब तो मैंने आपको बता दिया। चलिए हम बात कर लेते हैं फिफ्थ फाइव टू थाउजेंड ट्वेंटी वन की कॉल्स की। सबसे पहले हमारा जो लेवल है वो है बाला माइंस का। बाला माइंस देखिए, मैं जो स्टॉक सेलेक्ट करता हूँ इनमें वॉल्टिलिटी काफ़ी अच्छी होती है। इसमें देखिए आपको टेन या फिर इलेवन ए एम तक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है। अगर आप अच्छा होल्ड कर लेते हैं तो आपको और भी ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाता है। बट जो ऑफिस वाले हैं उनको इसमें प्रॉफिट जो है जल्दी जल्दी दस या ग्यारह बजे तक आपका जो है टारगेट अचीव हो जाता है, इसलिए मैं ऐसे स्टॉक सेलेक्ट करता हूँ। पहला है हमारा बाला माइन, जिसे आप बाय करके चलेंगे ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी सेवन पे। ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का जब लेवल ब्रेकआउट होगा तब आप इसे बाय करेंगे, यानी कि twelve hundred twenty seven point five zero या पॉइंट फोर जीरो समथिंग पे आप इसे बाय करेंगे। टारगेट रहेगा ट्वेल्व हंड्रेड थर्टी टू का, सेकंड टारगेट प्राइस रहेगा ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी टू और थर्ड टारगेट प्राइस रहेगा ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी फाइव का। जैसे मैंने पीवीआर में आपको बताया, अगर स्टॉक गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन हो जाए तो भी आपका एक टारगेट प्राइस इजीली अचीव हो जाए, इसलिए मैं हमेशा से पहला टारगेट प्राइस स्मॉल देता हूँ। ये रीज़न इसी का है। आपको क्या करना पड़ता है, अपने जो फर्स्ट टारगेट प्राइस पे सीधा अपना जो स्टॉप लॉस है उसे प्लेस करना पड़ता है जब आपका पहला टारगेट प्राइस अचीव होकर दूसरा या तीसरा टारगेट प्राइस का आप पीछा कर रहे होते हैं। स्टॉप लॉस रहेगा आपका ट्वेल्व हंड्रेड सेवनटीन का। अब ट्वेल्व हंड्रेड सेवनटीन का स्टॉप लॉस रहेगा, यानी कि twelve hundred sixteen point five zero या पॉइंट सिक्स जीरो समथिंग पे अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे। एग्जैक्ट ट्वेल्व हंड्रेड सेवनटीन पे नहीं लगाना है। रीज़न ये है कि कई बार इस वैल्यू पे आके होल्ड कर ले जाता है स्टॉक, आप स्टॉप लॉस मान के ट्रेड से बाहर आ जाते हैं और ये स्टॉक जो है बढ़ जाता है। शॉर्ट सेलिंग का आपका लेवल है टेन हंड्रेड फिफ्टीन का, टारगेट है twelve hundred ten, twelve hundred two और इलेवन हंड्रेड नाइन्टी फाइव का। स्टॉप लॉस है आपका ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का। शॉर्ट सेलिंग का भी इसमें लेवल ब्रेकआउट होगा। कैसे ब्रेकआउट होगा? Twelve hundred fourteen point five zero या पॉइंट सिक्स जीरो समथिंग पे आप इसे शॉर्ट सेल करेंगे। स्टॉप लॉस रहेगा ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का, यानी कि twelve hundred twenty five point five zero या पॉइंट फोर जीरो समथिंग पे। एग्जैक्ट इन वैल्यूज़ में आपको बाई या स्टॉप लॉस नहीं लगाना है। टारगेट अचीव होते ही आपको जो है अपना स्टॉप लॉस जो है शिफ्ट करना है फर्स्ट टारगेट प्राइस पे, ताकि आपने जो अर्न किया है वो आपसे जाए ना। तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा WhatsApp नंबर मिल जाएगा, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। 500 यानी 400 टू 700 की रेंज में आपको अगर स्टॉक्स चाहिए। आज का जो हमारा रिजल्ट था वो काफ़ी अच्छा रहा। वैसे हमारा रोज़ का रहता है, लेकिन जो 500 और 700 का जो स्टॉक्स रहते हैं उनको मैं रिवील नहीं करता हूँ, वो उन्हीं को पता रहता है जो हमारे साथ ज्वाइन है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको WhatsApp नंबर मिल जाएगा। आप हमसे अगर आप चाहते हैं कि आज के स्टॉक्स आपको पता चले, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी आप हमें कांटेक्ट करें, क्योंकि देखिए इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आपको 15 टू 25 पॉइंट्स मैं करता हूँ कि 15 टू 20 पॉइंट्स आपको मिल जाएँ।
बाइंग और शॉर्ट सेलिंग मिला के, यानी कि डे का आपको 15 टू 25 पॉइंट्स मिल जाए। अब अपनी इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग आप शेयर्स कितने बाय कर सकते हैं 400 टू 700 की रेंज में स्टॉक्स के आप खुद लगा सकते हैं और आपको प्रॉफिट कितना हो सकता है। अगला स्टॉक्स है हमारा फोर्स मोटर्स, जिसे आप बाय करके चलेंगे। जैसे मैंने अभी आपको बता दिया है कि लेवल्स ब्रेकआउट होंगे, तो इसमें ज़्यादा मैं आपका टाइम नहीं लूँगा। 1450 का लेवल ब्रेकआउट होगा, बाय करेंगे। 1456, 1466 और 1476 का last target price stop loss है 1438 का। शॉर्ट सेलिंग का लेवल है 1435, टारगेट है 1429, 1420, 1410 का स्टॉप लॉस है 1447 का। ध्यान रखेंगे लेवल्स ब्रेकआउट होना बहुत जरूरी है। लेवल्स ब्रेकआउट नहीं होंगे तो आप उस स्टॉक को नहीं करेंगे। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर स्टॉक गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन होता है तो आप वेट करेंगे टेन एम तक उसके गैप रिफिल होने का। टेन नहीं इलेवन एम तक करेंगे। टेन एम तक उस स्टॉक्स का वेट करेंगे जो कि एट हंड्रेड से नीचे के स्टॉक्स होंगे, तो उनका वेट करेंगे आप टेन एम तक, और एट हंड्रेड से ऊपर के स्टॉक्स का आप सिर्फ वेट करेंगे इलेवन एम तक। इलेवन तक उसका गैप रिफिल हो जाना चाहिए। गैप रिफिल कैसे होगा? बाइंग और शॉर्ट सेलिंग प्राइस के बीच में कहीं पर वो एक दो मिनट का होल्ड लेगा। एक दो मिनट का होल्ड लेने के बाद जब दोबारा से आपका लेवल ब्रेकआउट करेगा तब आप उसे बाई या शॉर्ट सेल कर सकते हैं। तो ईजी है, कोई कंफ्यूजन मत रखिएगा। ट्रेड में अगर आप एक बार एंटर हो चुके हैं तो प्लीज़ टारगेट या फिर स्टॉप लॉस जब हिट हो तभी बाहर आए, बीच में मत बाहर आइए, क्योंकि इसमें क्या होता है आपकी एक्यूरेसी जो आप अर्न करने वाला, कोई बात नहीं है, आप जो अगर लॉस होता है तो वो एक चीज़ फीस मान के चलिए कि जो आपने फीस है वो मार्केट को पे करी है सीखने के लिए। तो अगर आप बीच में आ जाते तो कभी देखिए 90% चांसेस होते हैं कि अगर जो स्टॉक्स जो है स्टॉक आप बीच में छोड़ देते हो वो स्टॉक बढ़ जाता है, या फिर शॉर्ट सेल कर रहे होते तो इतना घट जाता है कि आपका प्रॉफिट दुगना हो सकता था, बट आपने ट्रेड से बाहर आके गलती करी। ये गलती आपको बाद में पता चलती है, तो ये गलती दोहराना नहीं है। आपको ट्रेड में बना रहना है जब तक स्टॉप लॉस हिट नहीं होता और जब तक आपका या फिर टारगेट पे बाहर आइए। यही चीज़ मैं कहना चाहता हूँ। बाकी अगर आप चैनल पर नहीं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलता है आपको अगली वीडियो के साथ।